शहरों में हमें ऊंची ऊंची इमारतें बनती हुई दिखाई देती रहती है। बड़े बड़े क्रेन और मशीनों की मदद से गगनचुंबी इमारतें खड़ी होती है। बनते हुए बिल्डिंग के आसपास हमें मशीन दिखाई देती है तो हमें अंदाज़ा हो जाता है कि इस इमारत को बनने में ये भी जुटी हुई है। मगर constructionsite पर एक चीज़ और दिखता है, हरे रंग का कपड़ा, जिससे बन रही बिल्डिंग ढकी होती है। क्या कभी सोचा है आसमान छू रही इमारतों को हरे कपड़ों से क्यों ढका जाता है? अगर इस बारे में नहीं पता है तो कोई बात नहीं, इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिलेगी। बन रही बिल्डिंग को हरे कपड़े से ढकने के पीछे की वजह यह बताई जाती है कि ऊंचाई पर काम करने वाले वर्कर का ध्यान न भटके या फिर खुद को अचानक से इतनी ऊंचाई पर देखकर वो विचलित ना हो, यह उसके लिए घातक साबित हो सकता है। साथ ही बाहर के लोग भी लगातार ऊंची इमारत को देखते रहते हैं, ऐसे में वहां काम कर रहे लोगों पर किसी तरह का मानसिक दबाव ना पड़े, इसलिए बन रही बिल्डिंग को हरे रंग के कपड़े से ढक दिया जाता है। सबसे बड़ी वजह यह है कि जहां भी बिल्डिंग बननी शुरू होती है वहां constructionsite पर भारी मात्रा में धूल और बिल्डिंग में इस्तेमाल होने वाला सीमेंट उड़ते हैं। इसकी वजह से आसपास रहने वाले लोगों के लिए यह बहुत बड़ी मुसीबत हो जाती है। लोगों को परेशानियों का सामना नहीं करना पड़े, इसलिए हरे रंग के कपड़े से बन रही बिल्डिंग को ढक दिया जाता है ताकि उससे निकलने वाली धूल मिट्टी बाहर नहीं आ सके। अब आपके मन में एक सवाल यह होगा कि हरा रंग का ही कपड़ा क्यों? आपके दिमाग में अभी तक यह सवाल घूम रहा होगा कि लाल और सफ़ेद कपड़े से इमारत को क्यों नहीं ढका जाता है, आखिर हरा रंग ही क्यों? तो इसका सीधा सा जवाब है कि हरा रंग दूर से ही दिखाई देता है, साथ ही रात में थोड़ी सी रोशनी में भी रिफ्लेक्ट हो जाता है, इसलिए बन रहे बिल्डिंग को हरे रंग के कपड़े से ढक दिया जाता है। इसलिए जहाँ कहीं भी बड़ी इमारतें बनती है उसके आसपास आबादी है तो हरे रंग के कपड़े से बन रही बिल्डिंग को पूरी तरह से ढक दिया जाता है ताकि किसी और को इससे परेशानी ना हो। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हमने ये देखा कि बन रही बिल्डिंग को हरे रंग के कपड़े से क्यों ढका जाता है। तो यह वीडियो आप लोगों को कैसा लगा प्लीज़ आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड अपना कोई भी सवाल आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। जय हिंद।